है अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस 15 मई 2022। 2022 की थीम क्या है, आइए देखते हैं प्रमुख तथ्य। विश्व भर में प्रत्येक वर्ष 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस आईडीएफ मनाया जाता है। इस दिवस के आयोजन का प्राथमिक उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के बीच पारिवारिक संबंधों के महत्व को उजागर करना है। परिवार समाज के निर्माण की मूलभूत इकाई है और यह एक व्यक्ति के जीवन में सर्वाधिक महत्व रखता है। संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस आम जनमानस के बीच परिवारों से संबंधित मुद्दों के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने और संबंधों को प्रभावित करने वाले सामाजिक, आर्थिक और जनसांख्यिकी कारकों के बारे में समझ विकसित करने का अवसर प्रदान करता है। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस 2022 की थीम यानी विषय वर्ष 2022 के लिए इस विषय का थीम है परिवार और शहरीकरण। इसका मुख्य उद्देश्य टिकाऊ परिवार के अनुकूलन अनुकूल शहरी नीतियों के महत्व पर जागरूकता बढ़ाना है। Families and the urbanization aims to the raise awareness on the importance of the sustainable family friendly urban policy. वर्ष दो हज़ार इक्कीस के लिए इस दिवस की थीम थी परिवार और नई प्रौद्योगिकियां। यह थीम परिवार और पारिवारिक संबंधों पर नई प्रौद्योगिकियों के प्रभाव पर केंद्रित है। अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस का इतिहास। गौरव है गौरवतलब है कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बुनियादी परिवार प्रणाली के महत्व को महसूस करते हुए वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस के रूप में घोषित किया और सबसे पहले इसे पंद्रह मई उन्नीस सौ चौरानवे को मनाया गया था। परिवार का प्राथमिक कार्य बुनियादी जरूरतों को पूरा करना है, जैसे भोजन, आश्रय, शिक्षा, स्वास्थ्य और भावनात्मक समर्थन आदि। लेकिन एक परिवार की भूमिका केवल इन कार्यों तक सीमित नहीं है। वास्तव में यह नागरिकता का पहला स्कूल भी है। एक अच्छे नागरिक के कई बुनियादी मूल्य जैसे देशभक्ति, अखंडता, ईमानदारी, सहिष्णुता, बंधुत्व, समझार समाज के कमजोर वर्गों के प्रति दया आदि। हमारे संविधान के भाग चार के ए में हमारे राष्ट्रीय प्रतीकों और राष्ट्रीय नायकों का सम्मान करने, महिलाओं का सम्मान करने, वैज्ञानिक स्वभाव रखने, हमारे पर्यावरण और राष्ट्रीय स्मारकों को संरक्षित करने जैसे नागरिकों के मौलिक कर्तव्य भी शामिल हैं। परिवार किसी भी व्यक्ति में इन मूल्यों को विकसित करने वाली पहली सामाजिक परिवार इन कार्यों को विभिन्न तरीकों जैसे वार्तालाप, गतिविधि, पुरस्कार और दंड प्रक्रिया आदि आदि द्वारा करता है। एक बच्चा अपने परिवार के सदस्यों के कार्यों की नकल करने की कोशिश करता है। यदि उसके पिता यातायात नियमों का पालन करते हैं तो वह भी अपने पिता की तरह बनने की कोशिश करेगा। अपने परिवार को ईमानदार और साहसी देखने के बाद एक बच्चा मूल्य रूप से साहस को प्राप्त कर सकता है। यह निरंतर संबंध और परिवार के सदस्यों की मौजूदा मूल्य प्रणाली एक बच्चे के मूल्य को आकार देती है और तदनुसार समाज और राष्ट्र के प्रति बच्चे का रवैया बनता है। दादा दादी और बड़े बुजुर्ग कहानी सुनाकर अपने बच्चों में ईमानदारी, करुणा जैसे विभिन्न नैतिक मूल्यों को विकसित करते हैं। हालांकि एक परिवार नकारात्मक परिणामों के साथ भी मूल्यों को प्रदान कर सकता है। दबाव और भ्रष्टाचार के माहौल में बड़ा होने वाला बच्चा ईमानदार के ईमानदारी के मूल्य को गिरते हुए देख सकता है और उसमें आत्मविश्वास की कमी हो सकती है। थैंक यू फ्रेंड, अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। साथ में बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलें।